डे टू में आपका स्वागत है। तो ये दस दिन का trading Course में डे टू में हम लोग जानने वाले कि Market Structure क्या होता है। तो सबसे पहले आपने इंट्रोडक्शन वीडियो देख ही लिया होगा जिसमें मैंने सारा चीज़ बताया कि किस दिन में कौन सा वीडियो आएगा। नहीं आया तो आपको Playlist में वो देखना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि हर वीडियो के जितना भी डे का वीडियो हम लोग के चैनल पे आ रहा है, हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको किसी भी डे का लिंक मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे डे वन, डे टू, हर चीज़ का लिंक यहाँ पे प्रोवाइडेड है। तो सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं अपने चैनल पे। अगर हम लोग Playlist वाले सेक्शन में आएंगे तो आपको दिख जाएगा zero to hero advance price action trading course. तो इसमें हम लोग डे ज़ीरो से स्टार्ट किए तो डे ज़ीरो से स्टार्ट किए तो, तो डे ज़ीरो में बस इंट्रोडक्शन है कि हम किस दिन में कौन सा टॉपिक पढ़ेंगे। तो डे ज़ीरो इंट्रोडक्शन वीडियो देखना बहुत ज़्यादा मस्ट है और हर वीडियो, हर डे के वीडियो में आपको डिस्क्रिप्शन में किसी भी डे का लिंक मिल जाएगा। तो स्टार्टिंग में तो आपको सीरियली देखना पड़ेगा, लेकिन अगर आप चाहें कि किसी डे से किसी और डे का वीडियो देखें तो यहाँ से ईजिली नेविगेट कर सकते हैं। तो अब हम लोग आ जाते हैं अपने मेन टॉपिक पे जो कि है Market Structure. तो Market Structure हम लोग को बताता है कि डायरेक्शन क्या है मार्केट का, क्या वो अप ट्रेंड में है या फिर क्या वो डाउन ट्रेंड में है या साइडवेज कंसोलिडेशन मार्केट चल रहा है। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो नोट करने वाला बात है कि जितना भी मार्केट मूव करता है, प्राइस मूव करता है, वो because of Market Structure के कारण ही मूव करता है and not because of trend lines and breakouts. तो बहुत लोग को ये अजीब लग रहा होगा कि ट्रेंड लाइन से ही तो सपोर्ट मिलता है, रेजिस्टेंस मिलता है, ब्रेकआउट पे ही तो हम लोग ट्रेड लेते हैं बाइंग का, सेलिंग का। लेकिन क्या आपको लगता है अगर हम लोग चार्ट में आ जाते हैं तो अगर हम लोग हायर टाइम फ्रेम के चार्ट में आएंगे तो यहाँ पे क्या आपको लगता है कि छोटे टाइम फ्रेम में जितना भी ब्रेकआउट होगा, जितना भी ब्रेकडाउन होगा, वो सब इंस्टीट्यूशन लोग अपना इतना ज़्यादा बड़ा कैपिटल छोटे से ट्रेंड लाइन के बेसिस पे यहाँ पे ब्रेकआउट मिला तो उन लोग बाय कर लेंगे? ऐसा वो लोग नहीं करेंगे। वो लोग देखते हैं कि हायर टाइम फ्रेम में मार्केट का स्ट्रक्चर क्या है, क्या मार्केट अप ट्रेंड में है या क्या मार्केट डाउन ट्रेंड में है, उस बेसिस से वो लोग ट्रेड लेते हैं। तो जितना भी नॉर्मल पीपल होता है, रिटेलर होता है, वो लोग हायर टाइम फ्रेम देखते नहीं, वो लोग बस फाइव मिनट या वन मिनट का चार्ट खोल लेते हैं, उसमें ब्रेकआउट मिलता है, ब्रेकडाउन मिलता है, उसके बेसिस पे ट्रेड ले लेते हैं। लेकिन इंस्टीट्यूशन लोग बैक ऑफ द माइंड में हायर टाइम फ्रेम का Market Structure, जो उसका डायरेक्शन, वो सब अपने माइंड में ध्यान रखते हैं। इनफैक्ट वो लोग सपोर्ट या रेजिस्टेंस लाइन भी बना लेते हैं। तो उन लोग को आइडिया मिल जाता है कि लोअर टाइम फ्रेम में करना क्या है, क्या हम लोग को सेलिंग करना है या हम लोग को बाइंग करना है। तो Market Structure से हम लोग को आइडिया लग जाता है कि कैसे प्राइस का मूवमेंट होगा। छोटे टाइम फ्रेम में ब्रेकआउट ब्रेकडाउन के बेसिस में कभी हम लोग को ट्रेड लेना नहीं चाहिए। तो अभी हम लोग आ जाते हैं अपने प्रेजेंटेशन में। थ्री टाइप्स का Market Structure होता है, up trending market structure, down trending market structure और साइडवेज रेंजिंग Market Structure. तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे अप ट्रेंडिंग Market Structure क्या होता है। तो जब भी प्राइस का मूवमेंट ऐसा होता है यहाँ पे हम लोग को क्या दिख रहा है, ये एक हाई है, ये एक सेकेंड हाई है, ये एक लो है, ये एक सेकेंड लो है, ठीक है। तो यहाँ पे हायर हाई बन रहा है क्योंकि इस हाई से ये वाला हाई ऐसा है तो ये हायर हाई बन रहा है और यहाँ पे हायर लो बन रहा है। मतलब जो स्टार्टिंग वाला लो था प्राइस का मूवमेंट में, जो हम लोग को ये स्विंग मिला था लो, उससे हायर लेवल पे हम लोग को एक लो मिलता है, तो इसको हम लोग बोलते हैं हायर लो। तो जब भी प्राइस के मूवमेंट होगा और उसमें हम लोग को हायर लो और हायर हाई देखने को मिल रहा है तो इसको हम लोग बोलते हैं अप ट्रेंडिंग Market Structure. तो अभी हम लोग इसको चार्ट में भी देखेंगे कि कैसे हम लोग इसको आइडेंटिफाई करते हैं चार्ट में। ये निफ्टी का वन मिनट का चार्ट है। तो अभी हम लोग 26 अप्रैल के price action को देखने वाले हैं। तो यहाँ पे एक लो बनता हुआ हमें दिख रहा है, फिर एक हाई बना है, फिर एक हायर लो बना है। इस लो से ये ऊपर है इसलिए हायर लो, और ये हायर हाई बना है। तो ये हमारा जो कंडीशन होता है कि मार्केट अप ट्रेंड में जाएगा उसको ये फुलफिल कर रहा है। तो अगर हम लोग इसको ऐसे ड्रॉ करें तो हम लोग को सेम वो चीज़ मिलता है जिसके बारे में हम लोग डिस्कस किए थे अपने प्रेजेंटेशन में। हायर हाई बनता हुआ दिखता है, हायर लो बनता हुआ दिखता है। तो यहाँ पे हम लोग को कंफर्मेशन मिलता है कि ये एक अप ट्रेंडिंग मार्केट है, ठीक है। तो ये होता है अप ट्रेंडिंग Market Structure हम लोग फाइंड कैसे करते हैं। लेकिन हम लोग यहाँ advance price action टेक्निक सीख रहे हैं, तो जितना भी अगर ये एक अप ट्रेंडिंग चीज़ कोई भी रैंडम प्लेस में बनता है तो हम लोग को उससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हम लोग को हायर टाइम फ्रेम में Market Structure क्या है वो हम लोग को देखना है। क्या ये कोई सपोर्ट एरिया के पास है, क्या ये कोई रेजिस्टेंस एरिया के पास है। अगर आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बारे में पता नहीं है तो नेक्स्ट वीडियो में आपको पता चल जाएगा। और एक बार कोर्स देखने के बाद आप दो बार कम से कम एटलीस्ट इस कोर्स को देखेंगे तो आपको सारा चीज़ ब्रशअप हो जाएगा, ठीक है। तो जब भी क्रिटिकल एरिया के पास अगर ये चीज़ बन रहा है तो ही हम लोग को कुछ ये एक वैल्यू प्रोवाइड करेगा। तो अगर हम लोग फाइव मिनट के चार्ट में आते हैं, ठीक है, फाइव मिनट के चार्ट में आते हैं, तो अगर आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का थोड़ा सा भी आइडिया है नहीं तो आप दोबारा देखेंगे तो आपको समझ आ ही जाएगा। यहाँ पे एक सपोर्ट जोन हम लोग बना सकते हैं, ठीक है। सपोर्ट जोन, ये वैलिड सपोर्ट जोन क्यों है हम लोग उसको भी देख लेते हैं। यहाँ से टेस्ट किया है, सपोर्ट लिया है, फिर यहाँ पे सपोर्ट लिया है दो तीन बार, यहाँ पे सपोर्ट लिया है, तो ये एक वैलिड, इतना बार इस एरिया के पास सपोर्ट ले रहा है तो ये एक वैलिड सपोर्ट एरिया इसको हम लोग बोल सकते हैं। अब वापस से हम लोग अपने एनालिसिस वाले टाइम फ्रेम में आएंगे जो कि है वन मिनट। तो इंट्राडे करना है तो आप वन मिनट फाइव मिनट में भी कर सकते हैं। तो हम लोग वन मिनट के चार्ट में आ रहे हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट एरिया के पास ऐसा Market Structure हम लोग को देखने को मिल रहा है अप ट्रेंडिंग का। तो यहाँ से हम लोग के पास डबल कंफर्मेशन हो जाता है। तो कॉन्फ्लुएंस और मल्टी कंफर्मेशन के बारे में भी हम लोग आगे समझेंगे, लेकिन यहाँ पे जितना ज़्यादा मल्टीपल कंफर्मेशन होगा उतना ज़्यादा आपका प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग होता है। तो यहाँ पे क्रिटिकल एरिया के पास यहाँ पे बन रहा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाता है। हम लोग को यहाँ डबल कंफर्मेशन मिल चुका है कि प्राइस अप ट्रेंड जाएगा, तो हम लोग का जो व्यू होगा यहाँ से अप ट्रेंड होगा, क्योंकि क्रिटिकल एरिया के पास से ये up trending market structure lower time frame में दिखा के ऊपर आ रहा है। तो हम लोग जितना भी बायस रखेंगे वो यहाँ पे हम लोग बाय करने का ही बायस रखेंगे। अब हम लोग का जैसे यहाँ पे एक सेटअप बन जाएगा, अगर यहाँ पे प्राइस मल्टीपल टाइम टेस्ट किया है, इसको ब्रेकआउट दिया है, फिर यहाँ पे रीटेस्ट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे रीटेस्ट करने के बाद ग्रीन कैंडल बनता है, उसके बाद हम लोग हम लोग सेटअप में देखेंगे कब कैसे बाय या सेल करना है, बट यहाँ पे समझाने के लिए मैं Market Structure को समझाने के लिए यहाँ पे पोजीशन बना रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग को ऐसे पोजीशन बनता हुआ दिख रहा है। तो इसका जो लॉजिक है कि हम लोग यहाँ पे ब्रेकआउट होने पे यहाँ पे रीटेस्ट पे बाय किए, उसका लॉजिक का नींव क्या है, वो स्टार्ट कहाँ हुआ है वो चीज़। यहाँ पे जो स्टोरी था कि हायर टाइम फ्रेम पे सपोर्ट था यहाँ मार्केट, इस बेसिस पे हम लोग यहाँ के ब्रेकआउट पे बाय का ट्रेड लिए, तो ये एक स्टोरी बनता हुआ आपको दिख रहा है। तो जितना भी आप प्रोफेशनल ट्रेडर का वीडियो देखे होंगे, जब भी वो price action को समझाता है तो एक स्टोरी बना के समझाता है कि हाँ प्राइस का यहाँ से ऐसा मूवमेंट हुआ तो इसके बेसिस पे वो ऐसा ट्रेड लिया। तो आपको जब भी price action trading करेंगे तो आपको क्रिएटिव होना होगा, इस टाइप का स्टोरी बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे स्टोरी क्या था, हायर टाइम फ्रेम पे ये सपोर्ट एरिया था, प्लस यहाँ पे Market Structure हम लोग को अप ट्रेंड वाला दिख रहा था लोअर टाइम फ्रेम पे, तो उस बेसिस पे हम लोग यहाँ पे बाइंग का व्यू रखे। और यहाँ पे जैसे ही ब्रेक डाउन हुआ, ब्रेक, ब्रेकआउट हुआ, तो हम लोग रीटेस्ट का वेट किए, फिर यहाँ पे पोजीशंस अपना बनाए। तो यहाँ पे अगर हम लोग फीबो भी लगा देंगे तो यहाँ पे फीबो का भी एक लेवल आएगा जो कि और हम लोग को सपोर्ट करेगा इस प्रोसेस में। तो ऐसे होता है trading analysis price action में। जो चीज़ आपको यहाँ पे trading लेने, बहुत लोग यूट्यूबर लोग ऐसे डायरेक्ट बता देंगे कि यहाँ ब्रेकआउट हुआ रीटेस्ट में बाय कर लेंगे, लेकिन उसके पीछे का जो स्टोरी बन रहा है वो चीज़ वो लोग बना बताते नहीं या उन लोग को आता नहीं है बताना। तो ये चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ price action technical analysis में हो जाता है। आपको डीपली एनालाइज करना होता है higher time frame plus lower time frame में, ठीक है। तो ये जो Market Structure यहाँ पे अप ट्रेंड वाला बन रहा है, तो ज़रूरी नहीं है आपको वन मिनट में ही लगाना है, ये किसी भी टाइम फ्रेम में आप लगा सकते हैं। जैसे आपको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में trading करना है तो आप support and resistance higher time frame में देख सकते हैं, 30 मिनट वन आवर इस तरह के टाइम फ्रेम में देख सकते हैं, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे क्लियर होता है। डाउन ट्रेंडिंग Market Structure, तो जब भी हम लोग Market Structure का बात करते हैं तो जब भी ऐसा फॉर्मेशन होता है यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं ये एक लो है, ये एक हाई है, फिर ये एक और लो है जो इसके नीचे है तो लोअर लो, ये एक और हाई है जो इसके ऊपर, इसके नीचे है तो लोअर हाई। तो जब भी लोअर लो लोअर हाई का फॉर्मेशन होता है तो इस तो ये डाउन ट्रेंडिंग Market Structure होता है। हम लोग अप ट्रेंडिंग Market Structure में देखे थे हायर हाई हायर लो का फॉर्मेशन हुआ, यहाँ पे लोअर हाई लोअर लो, लो का फॉर्मेशन होगा। तो इसको हम लोग market down trending Market Structure बोलते हैं। अब हम लोग ग्राफ में आ जाते हैं और इसको लाइव एनालिसिस करते हैं। तो ये निफ्टी 50 का चार्ट है, इंडेक्स का चार्ट है। यहाँ पे हम लोग वन मिनट के टाइम फ्रेम में, क्योंकि हम लोग इंट्राडे से डील करते हैं मैक्सिमम ऑफ द टाइम। <clears throat> तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं ये एक हाई है, प्राइस यहाँ से आके घूमा है, तो ये एक स्विंग है, ये एक लो है, ओके, ये लो है, ये एक हाई है। <clears throat> इसके बाद ये जो हाई बना है ये इसके नीचे, तो लोअर हाई हो गया, और ये जो लो बना है इस लो के नीचे, तो लोअर लो हो गया। तो ये जो फॉर्मेशन हुआ है लोअर हाई और लोअर लो का, तो ये हम लोग को बताता है डाउन ट्रेंडिंग Market Structure है। तो यहाँ पे हम लोग जितना भी बायस रखेंगे वो हम लोग शॉर्ट सेलिंग का बायस रखेंगे, और इसके साथ हम लोग बड़े टाइम फ्रेम में भी देखेंगे क्या ये एक रेजिस्टेंस एरिया है। तो अगर हम लोग आ जाते हैं फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में, क्योंकि हमें मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस करके मल्टीपल कंफर्मेशन चाहिए कोई भी ट्रेड लेने का। आपको कॉन्फ्लुएंस और कंफर्मेशन वाले वीडियो में बहुत अच्छे से समझ आएगा कि मैं किस चीज़ का बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें, अगर और पीछे आ जाते तो यहाँ पे एक लेवल बना सकते हैं हम लोग, और प्राइस यहाँ पे यहाँ पे सपोर्ट लिया है, अब ये रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है। तो हायर टाइम फ्रेम में हम लोग को यहाँ रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है, प्लस लोअर टाइम फ्रेम में भी हम लोग कंफर्म है कि यहाँ पे जो Market Structure बन रहा है वो डाउन ट्रेंडिंग Market Structure बन रहा है। तो ये कंफर्मेशन हम लोग को मिल गया कि यहाँ से हाँ अब डबल कंफर्मेशन नीचे जा सकता है। और इनफैक्ट हम लोग के एक ट्रेडिंग सेटअप में जो हम लोग ब्रेकआउट ट्रेडिंग सेटअप देखेंगे वहाँ पे ये वाला ट्रेडिंग सेटअप मैंने बनाया। जब भी इसका ब्रेकआउट होगा आप यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हैं, तो आपको यहाँ अच्छा प्रॉफिट मिल जाता है। तो ये वाला डिज़ाइन आप पैटर्न याद रखना कि ऐसा बना हुआ है। ये नेक्स्ट जो हम लोग का ट्रेडिंग सेटअप वन वाला वीडियो आएगा उसमें आप लोग को ये सेटअप देखने को मिलेगा कि मैं किसका बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे हम लोग का मेन एम था वो Market Structure को देखना था, तो ये डाउन ट्रेंडिंग Market Structure होता है। जो लास्ट हमारा Market Structure है वो है रेंजिंग मार्केट। तो यहाँ पे जो हाई है और लो है उसका सेम लेवल रहता है। जैसे ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये भी एक हॉरिजॉन्टल लाइन है। यहाँ पे लो बना, यहाँ पे हाई बना, फिर इसी लेवल पे लो बना है, फिर इसी लेवल पे हाई बना है, यहाँ पे और यहाँ पे। तो सेम लेवल पे हाई बन रहा है, सेम लेवल पे लो बन रहा है, तो इसको हम लोग बोलते हैं रेंजिंग मार्केट या कंसोलिडेशन फेज में है मार्केट। तो इसका भी हम लोग एग्जाम्पल चार्ट में देख लेते हैं। तो यहाँ पे अगर हम लोग ये एरिया बनाए तो ये एक लेवल है और ये एक और लेवल है। ओके, तो यहाँ पे अगर हम लोग ध्यान से देखें तो ये एक रेंजिंग Market Structure हम लोग को दिख रहा है। प्राइस यहाँ से यहाँ पे आया, फिर यहाँ से इस लेवल तक आया, फिर इस लेवल सेम लेवल तक आया, फिर इस लेवल तक आया। तो ये सेम हायर, सेम हाई बन रहा है, सेम लो बन रहा है, सेम हाई सेम लो। तो जब भी रेंजिंग मार्केट है तो मैं पर्सनली ट्रेड इसमें नहीं करता हूँ। जब भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन मिलता है उस बेसिस पे हम लोग ट्रेड करते हैं। तो आप चाहे तो इस पे ट्रेड कर सकते हैं। अगर मार्केट फिर यहाँ पे आए, यहाँ कुछ सेटअप बनता है डाउन ट्रेंड का, तो यहाँ पे आप शॉर्ट करके फिर यहाँ तक का टारगेट रख सकते हैं। लेकिन मैं पर्सनली इसको प्रेफर नहीं करता हूँ। हर किसी का अपना trading स्टाइल अलग होता है। आपको बैक टेस्ट करना है, आप इस स्ट्रैटेजी पे भी बैक टेस्ट करके देख सकते हैं कि आपका रिजल्ट कैसा आ रहा है। तो हम लोग, तो हम लोग जितना भी अपना trading Setup 1 और trading Setup 2 वाले डे में जो भी हम लोग देखेंगे तो उसमें ब्रेकआउट और पुल बैक के बेसिस पे हम लोग trading Setup बनाए हैं, तो उसको आप प्रैक्टिस करके उस बेसिस पे भी ट्रेड ले सकते हैं। अगर आपको रेंजिंग मार्केट में ट्रेड नहीं लेना है तो जस्ट लाइक मी। तो ये हो गया रेंजिंग मार्केट का बात। अब हम लोग आ जाते हैं कि 10 दिन में, क्योंकि अगर बहुत लोग ने इंट्राडे डे ज़ीरो का वीडियो इंट्रोडक्शन नहीं देखा है तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, zero to hero advance price action trading course में। उसका जो सबसे ऊपर वाला वीडियो है डे ज़ीरो का, वो आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। डे ज़ीरो का वीडियो, उसमें देख सकते हैं कि कौन सा टॉपिक हम लोग कब पढ़ेंगे और क्यों आपके लिए ये trading course बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उस वीडियो को देखना आ, मिस मत करना। तो अभी तक हम लोग क्या-क्या चीज़ कवर कर चुके हैं, हम लोग इस चीज़ को कवर कर चुके हैं, इस वीडियो के साथ इस चीज़ को भी कवर कर लिए। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे सपोर्ट और रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइंस क्या होता है। तो ये सीरियली चलेगा, अगर आपको इसको मिस नहीं करना है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर बता रहा हूँ कि आप जितना भी एनालिसिस करेंगे, और इसका ध्यान रखिएगा आपका price action analysis ही होना चाहिए, कोई भी इंडिकेटर बेस्ड एनालिसिस नहीं होना होना चाहिए। तो आपको उसको अगर शेयर करना है मुझे तो इस ईमेल पे आप उसको शेयर कर सकते हैं। तो मुझे जो भी एनालिसिस बहुत अच्छा लगेगा तो वो जब ये पूरा course ख़त्म हो जाएगा उसके बाद भी वीडियो आएगा तो वो मैं आप लोग का एनालिसिस इसमें दिखाऊंगा। जिसको भी अपना एनालिसिस अच्छा लगता है वो शेयर कर सकते हैं, और जो भी रॉन्ग एनालिसिस है वो भी आप शेयर कर सकते हैं, उसको भी मैं अपने एज ए लर्निंग पर्पज़ के लिए अपने चैनल पे दिखाऊंगा। और इस वीडियो को शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे चैनल को, जिसका नाम है free trading course, ताकि आपका वीडियो मिस ना हो। बेल आइकन को भी दबा लेना और अपने कम्युनिटी जितना भी आपका ग्रुप है वहाँ पे आप इसको शेयर कर सकते हैं ताकि वो लोग को भी बेनिफिट हो इस चीज़ का। और एक और चीज़, अगर आपको मुझे सपोर्ट करना है और आपने डीमैट अकाउंट नहीं खोला है तो नीचे Zerodha और Groww का लिंक है, उस लिंक से आप जाके डीमैट अकाउंट, trading अकाउंट खोल सकते हैं। अगर आपके पास पहले से ही डीमैट अकाउंट है तो कोई ज़रूरत नहीं है, आप इस वीडियो को पूरा सीख सकते हैं, इस प्लेलिस्ट से पूरा चीज़ सीख सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। यहाँ पे एक भी पैसा मैं आप लोग से नहीं ले रहा हूँ। ठीक है, फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट डे में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।